Okay, let's look at this one now. Combination of plates. Find equivalent capacitance. ये कुछ अरेंजमेंट plates का है, parallel plates का है, एक प्लेट, दो प्लेट, तीन प्लेट, चार, पाँच और छह, छह plates हैं, छह parallel और equally spaced, okay, equally spaced plates हैं। हर किसी प्लेट का एरिया जो है, प्लेट एरिया जो है वो ए के बराबर, और सक्सेसिव plates के बीच में जो सेपरेशन है, प्लेट सेपरेशन, वो हर किसी जगह डी के बराबर है। यहां पर भी डी, यहां पर भी डी, यहां पर भी डी, यहां पर भी डी, यहां पर भी डी। और ये प्लेट है, प्लेट के दो साइड्स हैं। इसमें आपको सिंपल सी बात याद रखनी है कि अगर दो plates हुए फेसिंग ईच अदर, तो उनके जो इनर फेसेस हैं, the faces which are facing each other, the sides which are facing each other, वो साइड जो है, इस प्लेट का ये साइड, ये फेस और इस प्लेट का ये face, they will make a capacitor. और वो तब capacitor बनाएंगे अगर वो आपस में कनेक्टेड ना हो। अगर वो आपस में कनेक्टेड है तब तो शॉर्ट सर्किट होगा, तब तो वो capacitor नहीं बनाएंगे। लेकिन अगर वो आपस में कनेक्टेड नहीं है तो ये वाला फेस और ये वाला face, the the two faces facing each other, वो एक capacitor बनाएगा। तो यहां पर ये प्लेट वन, इसका साइड ए और साइड बी, ये प्लेट टू, साइड ए और साइड बी, ये प्लेट थ्री, साइड ए और साइड बी, ये प्लेट फोर, साइड ए और साइड बी, ये प्लेट फाइव, साइड ए और साइड बी, ये प्लेट सिक्स, साइड ए और साइड बी। हर किसी प्लेट के दो दो साइड्स हैं। अब प्लेट वन का ए साइड, उसके ऊपर तो कोई नहीं है, तो ए तो किसी के साथ नहीं बना देगा। अब बी, वन बी और two A are facing each other, तो वो capacitor बनाएंगे अगर वो आपस में कनेक्टेड नहीं है तो। अब वन और टू जो है वो आपस में कनेक्टेड नहीं है, तो वन बी और टू ए, वन बी और टू ए, ये एक capacitor वहां पर बनेगा। टू बी और थ्री ए, टू बी और थ्री ए आपस में कनेक्टेड नहीं है तो और एक capacitor बनेगा। टू बी और थ्री ए एक capacitor बनेगा। फिर थ्री बी और फोर ए अगेन आपस में कनेक्टेड नहीं है तो थ्री बी और फोर ए आपस में एक capacitor बनेगा। Then four B और फाइव ए, फोर बी और फाइव ए और एक capacitor बनेगा। Then five B और सिक्स ए, फाइव बी और सिक्स ए जो है वो एक capacitor बनेगा। So we have one two three four and five capacitors, five capacitors. इसमें एक इंटरेस्टिंग बात नोट कर लें, ये छह plates का कॉम्बिनेशन है, छह parallel plates और इक्वली स्पेस्ड plates हैं और ऑल्टरनेट plates कनेक्टेड हैं। एक तीसरे के साथ कनेक्टेड है, फिर पांचवे के साथ कनेक्टेड है, दूसरा चौथे के साथ कनेक्टेड है, फिर छठे के साथ कनेक्टेड है। Alternate, if alternate parallel plates are connected तो वो हमेशा एन माइनस वन capacitors बनाएंगे।
N minus one capacitors बना। यहाँ पर छह plates हैं, पाँच capacitors बन रहे हैं, one two three four and five. और हर किसी capacitor की कैपेसिटेंस सेम होगी, प्लेट एरिया हर किसी जगह सेम है, सेपरेशन हर किसी जगह सेम है, तो capacitance C is equal epsilon zero A divided by D वो हर किसी जगह सेम होगी। सो इन पांचों की कैपेसिटेंस जो होगी वो सेम होगी। अब कंबाइंड कैपेसिटेंस क्या होगी वो हमें देखना है। You will soon सी कि ये n minus one capacitors parallel में होंगे, ओके, parallel में होंगे। अब वो अरेंजमेंट जरा हम देखते हैं। ए, ए जो है, जो capacitors बन रहे हैं, एक तो वन बी capacitor बना रहा है और थ्री ए और थ्री बी दोनों capacitors बना रहे हैं, और यहां से फाइव ए और फाइव बी दोनों capacitors बना रहे हैं और उनके साथ कनेक्टेड हैं। सो एक तो ये, ये वन बी, वन बी और फिर जाके three A, three A, three B B, क्योंकि थ्री बी भी फोर ए के साथ बना रहा है, थ्री बी, और फिर जाके फाइव ए और फाइव बी दोनों capacitors बना रहे हैं, फाइव ए और फाइव बी। अब वन बी जो है वो टू ए के साथ capacitor बना रहा है, टू ए के साथ। थ्री ए जो है वो टू बी के साथ capacitor बना रहा है, टू बी के साथ, तो उसको उसके सामने ड्रॉ कर रहे हैं। थ्री बी जो है वो फोर ए के साथ बना रहा है, ये फोर ए के साथ बना रहा है। और फोर, फाइव ए जो है वो फोर बी के साथ बना रहा है, ये फोर बी। और फाइव बी जो है वो सिक्स ए के साथ बना रहा है, सिक्स ए के साथ। और two A two B, B के साथ connected, four A four B, B के साथ कनेक्टेड, तो ये दो भी बी के साथ कनेक्टेड, और सिक्स ए जो है वो भी बी के साथ कनेक्टेड है, तो ये आपस में सभी कनेक्टेड हैं और सभी बी के साथ कनेक्टेड हैं। वन टू थ्री ये भी है, फोर एंड फाइव, पांच capacitors हैं parallel combination में है। तो simple sum, so C equivalent जो होगा वो सिंपली होगा सिक्स टाइम्स सी। रिमेंबर हर किसी capacitor की कैपेसिटेंस सेम है, तो six times epsilon zero A divided by D इसकी टोटल कैपेसिटेंस होगी। तो इस सिस्टम की टोटल कैपेसिटेंस जो होगी वो होगी six times epsilon zero A divided by D. चलिए, और एक देख लेते हैं।
चलिए अब इस वाले को देख लेते हैं। कॉम्बिनेशन ऑफ plates में अब ये चार plates आपके पास हैं, ये दो कनेक्टेड हैं और ये दो कनेक्टेड हैं। ए और बी के बीच में आपको देखना है इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस क्या होगी। ये plate one side A side B, ये plate two side A side B, ये plate three side A side B, ये plate four side A side B. अब देखें कि कौन कौन से साइड जो है वो, अ, capacitors बनाएंगे। ए के ऊपर तो कोई नहीं है तो कोई capacitor ए, ए नहीं बनाएगा। वन बी टू ए के साथ बना देगा अगर आपस में कनेक्टेड नहीं है तो। वन और टू आपस में कनेक्टेड नहीं है, वन ए के साथ कनेक्टेड है, टू बी के साथ कनेक्टेड है, तो वन बी और टू ए, वन बी और टू ए एक capacitor बनाएंगे। फिर टू बी और थ्री ए को देख लें, वो भी बना सकते हैं लेकिन वो आपस में कनेक्टेड हैं, यानी कि उन दो के बीच में शॉर्ट है, तो वो capacitor नहीं बनाएंगे, आपस में कनेक्टेड नहीं होने चाहिए। फिर जाके थ्री बी और फोर ए, अब थ्री बी बी के साथ कनेक्टेड है, फोर ए ए के साथ कनेक्टेड है, तो थ्री बी और फोर ए जो है वो और एक capacitor बनाएंगे। तो इस कॉम्बिनेशन में दो capacitors बनेंगे और वो अब किस कॉम्बिनेशन में होंगे वो हमें देखना है। ए से मैं शुरुआत कर लेता हूं। ओके, ए वन बी के साथ कनेक्टेड है और फोर ए के साथ कनेक्टेड है। ये वन बी और फोर, फोर का कौन सा ए, फोर का ए हमें लेना है, फोर ए के साथ कनेक्टेड। वन बी जो है वो टू ए के साथ बना रहा है, तो ये टू ए। फोर ए जो है वो थ्री बी के साथ बना रहा है, तो यहां पर थ्री बी। और टू ए और थ्री बी, टू और थ्री आपस में कनेक्टेड है और दोनों बी के साथ कनेक्टेड है, तो ये दो आपस में कनेक्टेड हैं और दोनों बी के साथ कनेक्टेड हैं। तो अगेन parallel combination बन रहा है, दो का parallel combination बन रहा है, तो C equivalent is equal twice C which is twice epsilon zero A divided by D. चलिए इस वाले को आप देख लें। फिर से हमारे पास चार plates हैं। Plate one side A side B, plate two side A side B, plate three side A side B, plate four side A side B.
ओके, तो अब देखते हैं कि पहले ये देखते हैं कि capacitors कहाँ कहाँ बनेंगे। वन बी जो है वो टू ए के साथ बना देगा क्योंकि आपस में कनेक्टेड नहीं है। वन बी और टू ए आपस में बनाएँगे, फिर टू बी और थ्री ए बनाएँगे, टू बी और थ्री ए बनाएँगे, आपस में कनेक्टेड नहीं है। फिर थ्री बी और फोर ए बनाएँगे, थ्री बी और फोर ए बनाएँगे, आपस में कनेक्टेड नहीं है। तो तीन capacitors बन रहे हैं। ओके, तीन capacitors बन रहे हैं। अब कॉम्बिनेशन देखते हैं क्या है। फिर से मैं ए से शुरुआत कर लेता हूं, ये ए से, ए जो है वो तो खाली वन के साथ कनेक्टेड है, वन में से वन बी बना रहा है, ये वन बी, वन बी जो है वो टू ए के साथ बना रहा है, ये टू ए। ओके, अब टू ए जो है वो टू बी के साथ कनेक्टेड है, सेम प्लेट के दो साइड्स हैं तो ऑब्वियसली कनेक्टेड हैं, टू बी के साथ कनेक्टेड है और टू बी भी capacitor बना रहा है। और फिर जाके टू जो है, टू ए जो है वो फोर ए के साथ भी कनेक्टेड है जो capacitor बना रहा है। ओके, जो capacitor बना, सो दो के साथ, ये टू ए जो है वो अब दो के साथ कनेक्टेड है, वो दो के साथ कनेक्टेड है और दोनों जो है वो capacitors बना रहे हैं। टू ए जो है वो टू बी के साथ कनेक्टेड है, टू बी के साथ कनेक्टेड है और फोर ए के साथ कनेक्टेड है, फोर ए के साथ कनेक्टेड है, जो capacitors बना रहे हैं। हाँ, we are concerned only with those plates, four A के साथ बना रहा है। अब टू बी जो है वो थ्री ए के साथ capacitor बना रहा है, ये थ्री ए, और फोर ए जो है वो थ्री बी के साथ बना रहा है, थ्री बी के साथ। और ये दोनों जो है थ्री ए और थ्री बी एक ही प्लेट के दो साइड्स हैं तो ऑब्वियसली आपस में कनेक्टेड हैं, तो ये कनेक्टेड हैं और वो किसके साथ कनेक्टेड हैं, बी के साथ। Okay, they are connected with B. तो ये सिस्टम हमारे पास है। ओके, ये सिस्टम हमारे पास है। अब ये जो दो हैं वो parallel कॉम्बिनेशन में है, फिर इसके साथ series कॉम्बिनेशन में, हर कोई सेम है, सी सी और सी। तो ये दो parallel कॉम्बिनेशन में है तो इनका टू सी बन जाएगा, फिर टू सी और सी जो है वो series कॉम्बिनेशन में, तो सी इक्विवेलेंट जो होगा वो product divided by sum, two C plus C is three C, एक सी कैंसिल आउट होगा, so two divided by three times C, C equivalent.
Two divided by three times C. चलिए और एक देख लेते हैं हम। Okay, let's look at this one now. चार plates फिर से, plate one side A side B, plate two side A side B, plate three side A side B, plate four side A side B. One A, A के ऊपर तो कोई नहीं है तो ए किसी के साथ नहीं बनाएगा, वन बी टू ए के साथ बनाएगा, one B and two A, two A आपस में कनेक्टेड नहीं है, टू बी और थ्री ए, टू बी और थ्री ए आपस में कनेक्टेड है, आपस में कनेक्टेड नहीं है तो ये भी capacitor बनाएंगे, और थ्री बी और फोर ए, थ्री बी और फोर ए आपस में कनेक्ट, कनेक्टेड नहीं है तो capacitor, तो तीन capacitors बन रहे हैं, one B two, two A के साथ, टू बी थ्री ए के साथ, थ्री बी फोर ए के साथ कनेक्टेड है, capacitors बनाएंगे। सो ए से शुरुआत कर लेंगे। Let's see अब कॉम्बिनेशन क्या बन रही है। ए जो है वो टू ए के साथ भी कनेक्टेड, टू बी के साथ भी कनेक्टेड, ऑब्वियसली, uh, सेम प्लेट के दो साइड्स हैं तो दोनों के साथ कनेक्टेड हैं, और दोनों capacitors बना रहे हैं, टू ए वन बी के साथ बना रहा है और टू बी जो थ्री ए के साथ बना रहा है। तो दो हम दिखा देंगे, एक तो टू ए और फिर जाके टू बी। अब टू ए जो है वो वन बी के साथ बना रहा है, ये वन बी, और टू बी जो है वो थ्री ए के साथ बना रहा है, ये थ्री ए। ओके, अब रिमेंबर तीन capacitors हैं। वन बी जो है वो फोर के साथ कनेक्टेड है, वन बी जो है वो फोर के साथ कनेक्टेड है, और थ्री ए जो है वो तो किसी के साथ कनेक्टेड नहीं है, वो सीधे बी के साथ कनेक्टेड है। सो पहले मैं ये ड्रॉ करूंगा, वन जो है वो फोर के साथ, और फोर में से हमारा जो है वो फोर ए के साथ ही गर्ज है, तो वन बी जो है वो फोर ए के साथ कनेक्टेड है। ओके, और फोर ए जो है, फोर ए जो वो थ्री बी के साथ capacitor बना रहा है, थ्री बी के साथ capacitor बना रहा है, और थ्री ए और थ्री बी सेम प्लेट के दो साइड्स हैं तो ऑब्वियसली आपस में कनेक्टेड हैं, और दोनों जो है वो बी के साथ कनेक्टेड हैं। तो ये कॉम्बिनेशन बन रही है। तो now you can see कि ये दो सीरीज में है, फिर जाके इसके साथ parallel में है, ये दो सीरीज में, फिर इसके साथ parallel में, सी और सी और सी तीनों। अब दो इक्वल capacitors इन, uh, series जो है वो उनका equivalent C divided by two बन जाएगा। अब सी डिवाइडेड बाय टू और सी जो है वो parallel combination में, तो सिंपल एडिशन, तो C equivalent will be equal to C plus C by two, which is, uh, three by two times C, three by two times C. Okay, तो इसके इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस जो है वो three by two times C के बराबर है।
चलिए इस वाले को देख लें, लास्ट वन। तीन plates हैं, plate one, two and three, one A, one B, two A, two B, three A, three B. One B और टू ए बनाएंगे और फिर टू बी और थ्री ए बनाएंगे आपस में, तो दो capacitors बनेंगे। ए को लेते हैं, ए जो है दो के साथ कनेक्टेड है, जो दो हमारे कंसर्न है, वन तो वन बी है और दूसरा जो है थ्री ए है। वन बी और थ्री ए। ये अब वन बी जो है वो टू ए के साथ capacitor बना रहा है, टू ए, और थ्री ए जो है वो टू बी के साथ बना रहा है, टू बी। टू ए और टू बी दोनों सेम प्लेट के दो साइड्स हैं, तो ऑब्वियसली आपस में कनेक्टेड हैं, तो और बी के साथ कनेक्टेड हैं, तो parallel combination, तो C and C in parallel, so C equivalent जो होगा वो सिंपली ट्वाइस सी होगा, C plus C is twice C. Okay, so काफी सिंपल।